अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज की वीडियो में आप देखेंगे coat collar के साथ ओपन शर्ट की कटिंग और स्टिचिंग किस तरह से की जाती है। इसके लिए जो मैं कपड़ा यूज़ कर रही हूँ, मेरे पास खद्दर का कपड़ा है और जो साइज़ मैं बना रही हूँ ये स्मॉल साइज़ के लिए। सबसे पहले फ्रंट की जो विड्थ है वो है मेरे पास थर्टी इंचज़। फ्रंट की विड्थ जो थोड़ी सी ज़्यादा है मेरे पास, बैक की इससे कम है, तो इसलिए मैं आपको अलग अलग बता रही हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हों। और जो इसकी लेंथ है वो आप अपने साइज़ के हिसाब से भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ी सी लंबी बनानी है और उस हिसाब से जो विड्थ मैंने ली है फोर्टी थ्री इंचज़ इसकी मैंने विड्थ ली है, ठीक है जी। और अभी इसके बाद मैं आपको बैक की विड्थ जो है वो भी दिखा देती हूँ। बैक की मैंने टू इंचज़ विड्थ जो है वो कम ली है, यानी कि जो फ्रंट थी वो मेरे पास तीस इंच थी और जो बैक है वो मेरे पास अट्ठाईस इंच है। तो आपने ओपन रखना है तो आप टू इंचज़ का गैप दीजिएगा, अगर आपने ओपन नहीं रखना। वैसे ये जो coat collar है मैं ओपन के लिए बना रही हूँ, तो आप उस हिसाब से ही वीडियो देख सकते हैं। सबसे पहले आपने इनको फोल्ड कर लेना है और इस तरह से सेट कर लेना है। वैसे जब हम शर्ट की कटिंग करते हैं तो बैक वाला जो हिस्सा है वो नीचे होता है और फ्रंट वाला ऊपर होता है, लेकिन इस वीडियो में ऑपोजिट कर रही हूँ। जो बैक वाला है वो ऊपर की तरफ है और जो फ्रंट है वो नीचे है, क्योंकि फ्रंट हमारा एक्स्ट्रा था जो कि इस तरह से मैंने नीचे रख दिया है। ऊपर रख के भी आप कटिंग कर सकते हैं, लेकिन आपकी सहूलत के लिए मैंने उसको नीचे रखा है क्योंकि आप कंफ्यूज होंगे जब आप शोल्डर का निशान लगाएंगे तो। तो अभी मैंने जो शोल्डर का निशान लगाया है वो जो कि ऊपर वाला हिस्सा हमारे पास है बैक वाला, उसके हिसाब से लगाया है जो कि सेवन इंचज़ है, और जो आर्म लेंथ है, आर्म होल की लेंथ है वो भी सेवन इंचज़ ही है। जितना आपका शोल्डर होगा उतनी ही आर्म लेंथ होगी। मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ, अभी तो आपको भी अच्छे से याद हो चुका होगा। और जो चेस्ट ली है मैंने वो है नाइन एंड हाफ इंचज़। आपने आर्म होल की गुलाई दे देनी है इस तरह से। उसके बाद फिटिंग की तरफ चलते हैं और ये मैं लगाऊंगी जो पहला निशान है, फिटिंग आपने कहाँ पे लगानी है, फिटिंग का निशान सिक्स एंड हाफ इंचज़ पे लगाना है। अगर आप लार्ज साइज़ में हैं तो आप सेवन या सेवन एंड हाफ इंचज़ भी कर सकते हैं, ठीक है जी। अभी फिटिंग जो मैंने ली है वो ली है एट इंचज़ और चेस्ट के निशान को और फिटिंग के निशान को आपने मिला देना है। उसके बाद ये वाली जो साइड्स हैं जो कि हम सिलाई में देते हैं वो मैंने ली है इलेवन एंड हाफ इंचज़ और जो हिप साइज़ है वो भी मैंने नाइन एंड हाफ इंचज़ ही लिया है। बाकी जितना आपका साइज़ हो उस हिसाब से आप ये निशान वगैरह लगा सकते हैं। अभी इन निशानों को इस तरह से मैंने मिला लिया है और ये कपड़ा आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी चौड़ा है, वो इसलिए क्योंकि मैंने थोड़ा सा इसको ए लाइन रखना है, इसलिए इसकी चौड़ाई जो है वो ज़्यादा है, नीचे से ज़्यादा चौड़ा है। अगर आपने स्ट्रेट शर्ट रखनी हो तो फिर आपको थर्टी इंचज़ या ट्वेंटी एट इंचज़ रखने की ज़रूरत नहीं है। अकॉर्डिंग टू your chest आप रख सकते हैं या अकॉर्डिंग टू your hip भी आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। अभी ये देखें जिस जगह पे हिप का निशान है वहाँ से दामन के जो नोक होती है किनारे तक मैंने इस तरह से इसको निशान लगाया है। बस थोड़ा सा कपड़ा मैंने छोड़ा है, तकरीबन आधा पौना इंच, क्योंकि यहाँ पे मैंने जो फैशन पट्टी है वो लगानी है। अगर आपने सिलाई लगानी है या तुरपाई करनी है तो फिर आपको ज़्यादा कपड़ा छोड़ना पड़ेगा। और यहाँ से मैंने थोड़ा सा बाहर की तरफ कर लिया है क्योंकि ये जो फिटिंग की सिलाई है वो आएगी, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा कपड़ा उसमें ज़्यादा छोड़ दिया है। अभी ऊपर से आपने आधा इंच की तकरीबन अरेब दे देनी है इसको। यहाँ पे मैंने कट लगा दिया है और उसके बाद आपने बैक को साइड पे करके जो फ्रंट वाला हिस्सा था उसको डीप कटिंग आपने कर लेना है आर्म होल से। बैक को मैंने अलग कर दिया। अभी जो फ्रंट है उसको आपने मिडल से काट लेना है, जैसा कि ओपन शर्ट काटते हैं। दो सेपरेट पीस जो हैं वो फ्रंट के बन जाएंगे और बैक का एक पीस आपके पास रह जाएगा। ये देखें जी, इस तरह से अभी फ्रंट के दो पीस हमारे पास आ गए हैं। उसके बाद आपने क्या करना है कि नेक की कटिंग करनी है। स्मॉल और मीडियम साइज़ के लिए ये बिल्कुल ठीक है। नेक की विड्थ आपने लेनी है थ्री इंचज़ और जो डेप्थ लेनी है वो भी थ्री इंचज़ ही। अगर आप लार्ज में हैं तो आप फोर इंचज़ तक इसकी डेप्थ भी ले सकते हैं और विड्थ भी ले सकते हैं, तो उसके लिए आप इस हिसाब से कटिंग कर सकते हैं। इस तरह से मैंने इसको नेक की गुलाई दी है और अभी इसी निशान पे इसकी कटिंग जो है वो मैंने कर लेनी है। तो जितना वाइड मैंने लिया था थ्री इंचज़, उतना ही मैंने गहरा भी लिया है। इस तरह से खोलने के बाद ये लगेगा और ऊपर नीचे आने के बाद ये थोड़ा सा छोटा लगेगा, लेकिन coat collar में ये बिल्कुल बन के जब रेडी होगा तो ठीक होगा साइज़ इसका। अभी मैंने बुकरम के लिए दो पीस लिए हैं, जिसकी चौड़ाई और लंबाई मैं आपको बता देती हूँ। चौड़ाई मैंने इसकी ली है थ्री इंचज़ और लंबाई ली है सिक्स इंचज़, दोनों सेम ही पीस है। और अभी इसके जो नीचे वाला हिस्सा है वो भी मैंने बुकरम से ही तैयार करना है, तो इसकी जो विड्थ ली है वो मैंने ली है वन इंचज़। नीचे तक मैंने बुकरम ही लगाना है जो ओपन शर्ट पे लगेगा सारी पे। अगर आपने बुकरम नहीं लगाना तो आप उसको छोड़ भी सकते हैं, लेकिन आपके लिए ही मैंने ये बुकरम से बनाया है क्योंकि वैसे तो मैं खद्दर पे बना रही हूँ, उस पर बुकरम की ज़रूरत नहीं इतनी पड़ती, लेकिन अगर आपने किसी लिलन पे, लॉन पे या कॉटन वगैरह पे बनाना हो तो उसके लिए फिर बुकरम की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए मैं आपकी सहूलत के लिए सारा बता रही हूँ। वन इंच पे मैंने नीचे निशान लगाया था, आप देख सकते हैं जितना कि मैंने नीचे वाला हिस्सा लिया था बुकरम का, उस निशान से फिर आपने ऊपर तक इसको इस तरह से अरेब देनी है, तो इस तरह से ये हो जाएंगे। अभी जो नीचे वाला हिस्सा है वो भी आपने यहाँ पे अटैच कर देना है, चाहे तो सिलाई से कर लें, चाहे तो जब आप इसको कपड़े के ऊपर पेस्ट करेंगे तो वो आयरन से ही एक दूसरे के साथ जुड़ जाएगा। अभी ये देखिए मैंने कंट्रास्ट में कपड़ा लिया है और इसके ऊपर आपने बुक इसको बुकरम जो है ना दोनों उनको पेस्ट कर लेना है।
तो पेस्ट करके मैं आपको बताती हूँ। ये देखें जी, दोनों पट्टियाँ मेरी तैयार हैं लेफ़्ट एंड राइट के लिए। तो इसको अभी शर्ट के साथ अटैच करके मैं आपको दिखाती हूँ कि आपने किस तरह से करना है। शर्ट की सीधी साइड मैंने इस तरह से रखी है ऊपर की तरफ और जो बुकरम है उसकी सीधी साइड रखी है नीचे की तरफ। जब आपने सिलाई लगानी है तो आपने इस तरह से डायरेक्ट रख के सिलाई नहीं लगानी। मैं आपको बताती हूँ कि ये आपने क्या करना है। जो बुकरम वाला हिस्सा है इसको आपने थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ लेके जाना है, वहाँ तक लेके जाना है कि आपकी जो दूसरा हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, वो भी साथ आ जाए, ठीक है, जो इसकी साइड वाला हिस्सा है। तो अभी आपने यहाँ पे चाहें तो इसको पिन अप कर लें ताकि ये इधर उधर मूव नहीं हो। और फिर आपने जो अंदर वाला बुकरम है वो काट लेना है। तो ये गले की गुलाई के हिसाब से मैंने बुकरम को थोड़ा सा ऊपर किया है। ये देखिए, इस तरह से आपने इतना ऊपर लेके जाना है कि इतना इसका तकरीबन आधा इंच से भी कम बुकरम बचना चाहिए और थोड़ा सा कपड़ा बचना चाहिए, ठीक है। जब तक आपका ये हिस्सा ना आए आपने इसको और ऊपर करते जाना है पट्टी को, बुकरम वाली को, और फिर इसको वहाँ पे ला के आपने काट देना है। वो मैंने इस तरह से फिक्स करने के बाद ये टू इंचज़ पे आपने पहला निशान लगाना है जब आपने सिलाई लगानी है। तो ये टू इंचज़ का गैप जब आपने देना है उसी गैप से ही आपने सिलाई लगाना स्टार्ट करनी है, ठीक है। तकरीबन एक पैर के फासले पे आपने इसको सिलाई को लगाना स्टार्ट करना है। स्मॉल और मीडियम साइज़ के लिए टू इंचज़ का ही गैप ठीक है। अगर आप लार्ज में हैं तो आप इसको पौने तीन इंच तक या ढाई इंच तक दे सकते हैं। अभी नीचे तक आपने ऐसे ही सिलाई कर लेना है। उसके बाद ये देखें, जिस जगह पे निशान लगाया था इस जगह पे आपने कट देना है, जितनी सिलाई लगी थी उतना। ये देखें जी, इतना मैंने कट दिया है इसको, ताकि जब इसको सीधा करेंगे तो ये आसानी से सीधा हो जाएगा। ये देखें इस तरह से। तो ये वाला हिस्सा जो है ये खुला ही रहेगा। जो कॉलर है वो यहाँ से लगना स्टार्ट होगी, बाकी जो है वो गुम सिलाई में आ जाएगा सारा। अभी आप चाहें तो यहाँ से इसको सिलाई लगा लें, चाहें तो इसको तरपाई कर लें, लेकिन मैं इसको तरपाई करूँगी, सिलाई नहीं लगाऊंगी यहाँ से, ठीक है जी। अभी इसका दूसरा हिस्सा भी मैं आपकी सहूलत के लिए आपको बता देती हूँ। ये देखें, टू इंचज़ पे मैंने निशान लगाया है और फिर जिस जगह पे निशान लगाया है वहाँ से आपने सिलाई लगाना स्टार्ट करनी है। सारे को आपने ऊपर से लेके नीचे तक सिलाई नहीं कर देना। ये देखें जी, अभी ऐसे ही आपने इस तरफ लेके आना है और बुकरम के बिल्कुल साथ आपने सिलाई लगानी है। और इसी दौरान अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी लाजमी कीजिएगा। अब ये देखें जी, दोनों साइड जो हैं इस तरह से हो गई हैं तैयार। तरपाई मैंने ये देखें कर दी है।
और ये वाला हिस्सा जो है ये भी ऊपर आप देख सकते हैं कि वो एक्स्ट्रा है, यहाँ से कॉलर लगेगी। अभी आपने क्या करना है कि इसके साथ जो बैक है वो आपने शोल्डर की सिलाई लगा देनी है। तो वैसे तो ये मैंने उल्टा रखा हुआ है, लेकिन जैसे शोल्डर की सिलाई लगाते हैं वैसे आपने यहाँ से शोल्डर की सिलाई लगा देनी है। सिलाई मैंने लगा दी है। अभी आपने क्या करना है कि जो बैक वाला हिस्सा है उसको तकरीबन आपने आधा इंच तक काटना है। ये नहीं है कि आपने पूरा पूरा ही रहने देना है, पूरा नहीं रहने देना, आधा इंच आपने लाजमी काटना है, चाहे आपका साइज़ स्मॉल हो, मीडियम हो या लार्ज हो, ठीक है। फिर आपने इस तरह से पकड़ना है, ये दोनों सिरे जो है आपस में आपने मिला लेने हैं और फिर आपने कॉलर की जो मेजरमेंट है ना वो करनी है कि आपकी कितनी बनती है। यहाँ से स्टार्ट करना है मेजर करना, बिल्कुल ये बराबर होना चाहिए जब आपने इसको पकड़ा होगा कपड़े को, ठीक है जी। और इस तरह से आपने इसको मेजर करना है। मेरा ये बनता है सवा सात इंच और जब आप इसको फोल्ड करेंगे तो ये साढ़े चौदह इंच का जो कॉलर है ना वो इस शर्ट के लिए बनेगा इस साइज़ से, ठीक है जी। जिसके लिए मैंने बुकरम लिया है, बुकरम की जो मैंने चौड़ाई ली है वो ली है साढ़े तीन इंच और जो लंबाई ली है वो मैंने ली है सिक्सटीन इंचीज़। साढ़े चौदह इंच बनता था टोटल जो कॉलर था, उससे तकरीबन एक डेढ़ इंच आपने एक्स्ट्रा लेना है ताकि मार्जिन में काम आ सके अगर आपसे कम या ज़्यादा हो जाए तो। अभी आपने ये निशान लगाना है, ये लगाना है जितनी आपकी कॉलर की मेजरमेंट थी, यानी कि सवा सात इंच। दोनों तरफ आपने सवा सात इंच का जो निशान है ना वो लगा लेना है। इधर भी आपने सवा सात इंच का निशान लगा लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है कि ये जो टोटल हमारी बुकरम थी ये थी साढ़े तीन इंच। आपकी जितनी भी हो, वैसे आप चार से ज़्यादा नहीं ले सकते, तीन या सवा तीन इंच ले सकते हैं, साढ़े तीन भी ले सकते हैं। उससे आपने एक इंच कम रखना है। अगर आपकी चार इंच चौड़ाई है बुकरम की तो आपने तीन इंच पे ये निशान लगाना है और अगर आपकी साढ़े तीन है तो आपने ढाई इंच पे ये निशान लगाना है। तो इस तरह से इसको शेप दे देनी है आपने, ठीक है जी। और यहाँ से मैंने सीधा रखा है इसको, वैसे अरेब भी दे सकते हैं लेकिन मुझे सीधा पसंद है इसलिए मैंने इसको अरेब नहीं दी। नीचे से तो मेजर किया था जो कि सवा सात इंच था, ऊपर से भी आपने मेजर करना है क्योंकि जो गुलाई वाला हिस्सा है ना ये बिल्कुल उतना होना चाहिए जितनी आपने कॉलर मेजर की थी, क्योंकि यही सिलाई में आएगा, जो ऊपर वाला सीधा हिस्सा है ना वो सिलाई में नहीं आएगा, ठीक है जी। इस तरह से मैंने इसको पेस्ट कर लिया है और एक साइड इसकी फ़ोल्ड कर दी है, सीधी साइड जो है वो वैसे ही रहने दी है। और सेम इसी साइज़ में मैंने एक और कपड़ा लिया है, उसके आपने ऊपर इसको रखना है और इसकी जो तीन साइड है ना वो सिलाई कर देनी है इस तरह से। ये देखें जी, एक साइड से आपने शुरू करना है इसको सिलाई करना, यहाँ से टांका आपने पक्का कर लेना है और फिर इसकी तीन साइड जो है ना वो सिलाई कर देनी है। मतलब जो तीनों सीधी साइड्स है ना वो आपने सिलाई कर देनी है, जो गुलाई वाली साइड है वो आपने सिलाई नहीं करनी।
वो शर्ट के साथ अटैच होगी। तो अभी आपने इसको सीधा कर लेना है। सीधा करने के लिए जो इसके किनारे हैं ना, इसको थोड़ा थोड़ा सा काट दें ताकि जब आप इसको सीधा करेंगे तो इसकी जो नोक है ना वो अच्छे से निकल आएगी, क्योंकि अगर ज़्यादा कपड़ा इसमें होगा तो नोक जो है वो सही से नहीं बनेगी। ये देखें, सीजर्स की मदद से आप इसको नोक को निकाल सकते हैं। ये देखिए, इसको मैंने प्रेस कर लिया है और ये थोड़ा सा कपड़ा छोड़ा है। आपने उतना कपड़ा ये छोड़ना है जितना आप सिलाई में देते हैं। कुछ लोग कम देते हैं, कुछ ज़्यादा देते हैं। जितना आप सिलाई में देते हैं आपने उतना छोड़ना है। अब आपने कॉलर को शर्ट के साथ अटैच करते हुए यहाँ से शुरू करना है, ठीक है जी। यहाँ से मैं बिल्कुल स्टार्ट नहीं करूँगी, यहाँ से थोड़ा सा इसको टांका लगाऊंगी, तकरीबन थोड़ा सा इसको पक्का करूँगी ताकि इस जगह से ये जो कॉलर है वो मूव नहीं हो। आपके सामने ही मैं सारी कॉलर लगा के दिखा देती हूँ आपको। वैसे यहाँ से मैंने थोड़ा सा टांका लगा के इसको ख़त्म कर देना है और फिर मिडल से स्टार्ट करना है। ये देखें जी, इतना मैंने लगाया है और इन दोनों पे मैंने कट लगाए थे जो कि इनके मिडल में बनते हैं और फिर यहाँ से मैंने इसको स्टार्ट करना है मिडल से लगाना। खींचना आपने किसी भी कपड़े को नहीं है, स्पेशली कॉलर को तो बिल्कुल नहीं खींचना क्योंकि वो अरेब में है। अगर आप खींचेंगे तो वो लटकती जाएगी और बढ़ती जाएगी, तो फिर एक्स्ट्रा हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से ये देखें बिल्कुल पूरी आएगी अगर आपने सेम उसी हिसाब से इसको मापा है और कटिंग की है। और यहाँ पे आपने इसको टांके को पक्का कर देना है और इसकी एक साइड जो है यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। अभी दूसरी साइड के लिए भी आपने फिर से मिडल से ही स्टार्ट करना है। ये देखें जी, इस तरह से आपने मिडल से ही फिर स्टार्ट करना है सिलाई लगाना और दोनों तरफ से ये सेम ही आ जाएगी और बिल्कुल पूरा जो है कॉलर वो आएगा। फिर मैं आपको बता रही हूँ कि आपने खींचना नहीं है किसी भी कपड़े को। अगर आप खींचेंगे तो छोटा बड़ा हो जाएगा, तो फिर वो बहुत प्रॉब्लम होती है, वो ठीक नहीं होता। ये देखें जी, ऐसे ही आपने इसको, इसकी भी बहुत रिक्वेस्ट आई थी कि मैं coat collar शर्ट जो है वो बनाऊँ, उसका नेक आपके साथ शेयर करूँ। तो ये विंटर के हिसाब से बिल्कुल ठीक है और आजकल बहुत इन है। स्पेशली जो एथनिक की जितनी भी रेडी टू वेयर कलेक्शन आई है वो सारी coat collar में है तकरीबन। तो आजकल फिर से ये जो नेक है ये बहुत इन है, आप बनाइएगा ज़रूर। I hope कि आपको समझ आ रही होगी अच्छे से। ये देखिए, ये बिल्कुल फिट आया है और अभी आपने इसमें कट्स जो हैं वो दे देने हैं ताकि जब आप इसको सीधा करेंगे तो इसमें कोई झोल वगैरह नहीं आएगा, कपड़ा इकट्ठा नहीं होगा।
तो अभी मैं इसको सीधा करती हूँ। सीधा करने पे अभी ये देखिए इसको अंदर की तरफ आपने रखना है जो कि सिलाई वाला कपड़ा था, और चाहे तो यहाँ पे सिलाई लगा लें, लेकिन मैंने सिलाई नहीं लगाई, मैंने इसको तुरपाई कर दी है क्योंकि नीचे वाले हिस्से को भी मैंने तुरपाई ही की थी, तो इसलिए दोनों मिक्स हो जाएंगे, एक जैसा उनका जो है डिज़ाइन वो हो जाएगा। मतलब सिलाई जो है वो नहीं लगाई थी मैंने, तो तुरपाई कर ली थी। आप चाहें तो इसको सिलाई लगा सकते हैं, ये बिल्कुल सेम पूरा पूरा कपड़ा आएगा, ठीक है जी। अब ये देखें इस तरह से ये कुछ बनेगा। और जो ओपन वाला हिस्सा था उसको ज़रा मैंने पिंस जो हैं वो लगा दी हैं ताकि जब कॉलर को सीधा करें तो बार बार कपड़ा जो है वो खुले नहीं। तो अभी आपने एडजस्ट कर लेना है, कॉलर को पहले फ़ोल्ड करना है। कॉलर को आपने उतना फ़ोल्ड करना है कि हाफ़ हो जाइए, ठीक है। ये देखिए हाफ़ तक ही आपने फ़ोल्ड करना है, मिडल से भी और इसकी जो साइड्स हैं वहाँ से भी। ये देखें इस तरह से आप ज़रा इसको पहले एडजस्ट कर लें, फिर इसको आयरन वगैरह कर लेंगे तो ये बिल्कुल सेट हो जाएगा, बहुत प्यारा लगता है ये। और इससे खुला आपका स्मॉल साइज़ में तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, और मीडियम के लिए भी ये बिल्कुल ठीक है, आपको छोटा नहीं होगा। आप ये साइज़ जो है आसानी से बना सकते हैं। और लार्ज में आप जस्ट वन इंच इसको वाइड कर लें और वन इंच ही इसको डीप कर लें नेक को, ठीक है। फिर उस हिसाब से इसकी कटिंग कर लें। अभी आप चाहें तो नेक को ऊपर की तरफ भी फोल्ड कर सकते हैं, ज़्यादा डीप भी कर सकते हैं, वो आपकी पसंद पे भी डिपेंड करता है कि आप कितना डीप करना चाहते हैं या कितना छोटा करना चाहते हैं, ठीक है। उस हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए जी मैंने इसको प्रेस कर लिया है, तो इस तरह से ये कुछ हो गया है। अभी अभी आपने क्या करना है कि इसकी फ़िटिंग की जो सिलाई है वो लगा देनी है इसको उल्टा करने के बाद। तो वो सिलाई लगा लेने के बाद मैंने अभी इसके जो स्लीव्स हैं वो लिए हैं, जिनकी लेंथ मेरे पास है ट्वेंटी फाइव इंचीज़ और जो विड्थ है वो है टेन इंचीज़। ऊपर से थ्री इंचीज़ पे आपने निशान लगाना है और इसको आर्म होल की जो गुलाई है वो देनी है इस तरह से। गुलाई देने के बाद उसी निशान पे इसकी कटिंग कर लेनी है और उसके बाद जितना आपका आर्म होल होगा, मेरा है एट एंड हाफ इंचीज़, उसको मेज़र करना है और यहाँ पे निशान लगा देना है। निशान लगाने के बाद मैंने कट दिया है और फ्रंट से जितने आपने खुले रखने हैं उतने कर सकते हैं। मैंने इसको फोर एंड हाफ इंचज़ खुला रखना है। तो फिर जो ऊपर वाला निशान था आर्म आर्म होल का, वहाँ से और फ्रंट वाले निशान से आपने इस तरह से रखना है इसको और फिर थोड़ा सा मार्जिन छोड़ के कटिंग कर देनी है। फ्रंट से आप चाहें तो इसको तरपाई कर लें, चाहें तो फोल्ड कर लें, कुछ भी आपने डिज़ाइनिंग करनी हो तो आप कर सकते हैं। मैंने इस तरह से कपड़ा जो है वो लगा दिया है ताकि कॉलर के साथ थोड़ा सा मैच हो जाए स्लीव्स और इनकी फ़िटिंग जो है वो मैंने कर दी है। अभी आपने क्या करना है कि स्लीव्स सीधे रखने हैं, शर्ट को उल्टा कर लेना है। स्लीव्स के आर्म होल से पकड़ के आपने शर्ट के आर्म होल में इस तरह से इसको रखना है और फिर आपने इसकी सिलाई लगाना जो है वो स्टार्ट कर देनी है। दोनों आपने ऐसे ही फिक्स कर लेने हैं उसके बाद इसका जो दामन है उस पर मैंने लेस जो है वो लगानी है फैशन पट्टी के साथ, तो वो मैं आपको थोड़ी सी बता देती हूँ। वो लगाने के लिए जो शर्ट है वो सीधी ऊपर की तरफ है और जो लेस है वो उसकी सीधी साइड जो है वो नीचे की तरफ है, ठीक है। वो मैंने इस तरह से रखी है और उसके ऊपर जो भी आपने फैशन पट्टी लगानी हो वो आप लेके फ़ोल्ड कर लें उसको तकरीबन आधा इंच, और जितनी आपने लेस बाहर की तरफ रखनी हो उस हिसाब से आप उसको सिलाई करेंगे, ठीक है। ये देखें जिस तरह से मैंने लेस के ऊपर ये जो पट्टी है वो रख के सिलाई लगा रही हूँ और ऐसे ही फ्रंट और बैक दोनों पे मैंने लेस लगानी है दामन पे, चौक पे नहीं लगानी। वैसे पूरी डिटेल के साथ मैंने वीडियो बनाई है फैशन पट्टी की, पलटा मतलब किस तरह से आपने लगाना है वो वीडियो आप देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखी तो, क्योंकि सारी मैं डिटेल से नहीं दिखा रही, सिर्फ जो दामन है वही दिखा रही हूँ कि आपने लेस अगर लगानी हो तो वो किस तरह से लगा सकते हैं। तो ये देखें जी, यहाँ पे मैंने सिलाई जो है वो ख़त्म कर दी है। अभी आपने इसको फ़ोल्ड करना है इस तरह से और सिर्फ जो लेस है वो गुम सिलाई के तौर पे आपको नज़र आएगी नीचे लटकती हुई। और यहाँ से इसको आप चाहें तो तरपाई कर लें, चाहे तो सिलाई लगा लें। मैं यहाँ पे सिलाई लगाऊंगी और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अभी ये है जी कुर्ती की फ़ाइनल लुक, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी सी कुर्ती जो है वो बन गई है। जिस जगह से ओपन था वहाँ पे मैंने ऑरेंज कलर में जो मिरर होते हैं वो लगा दिए हैं। आजकल ये भी काफ़ी इन है, तो ये मैंने ऊपर दो दो एक साथ लगा दिए हैं। coat collar आप देख सकते हैं कि बहुत ही सफाई के साथ वो भी बन गया है। और ये मैंने टोटल पाँच जगह पे लगाए हैं मिरर, और बाकी वाला जो है वो स्लिट मैंने खुला ही छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं। और नीचे लेस मैंने ऐड कर दी थी दामन पे, फ्रंट और बैक दोनों पे ही। जो साइड्स हैं वहाँ पे वैसे ही फैशन पट्टी जो है वो लगा दी थी। और इस तरह से नीचे से भी ये कुछ दिखती है। लॉन्ग शर्ट में आ जाती है, थोड़ी सी ए शेप में भी ये बन जाती है, जैसा कि ए लाइन शर्ट होती है वैसे। स्लीव्स आप पहले ही देख चुके हैं वो इस तरह से हैं, और जो बैक है वो बिल्कुल सादी है, प्लेन है। और यही थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी आज की डिज़ाइनिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट डिज़ाइन के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।